नमस्ते बच्चो न्यान सागराच्या भेटी साथी चला प्रवाही हो उया प्रादेशिक विद्या प्रादिकरन मुंबई प्रस्तुत कथा सरीता इस उपक्रम में आप सभी बच्चो का तहे दिल से स्वागत बच्चो आज का दिन है शुक्रवार दिन आंक 3 सितंबर 2021 आज का पंचा श्रावन कुरुष्ण एका दशी भारतिय सौरशके 1943 आज का दिन विशेश 3 सितंबर 1916 में एनी बेजंट इनों ने हुम्रूल लेकी सापना की 3 सितंबर 1855 में अध्यात्मिक गुरु पंत महराज बालकुंद्री इनका जन्म दिन तबला, घुमट और सारंगी वादक लक्ष्मन तता खाप्र मामा परवतकर इनका निदन 3 सितंबर 1903 में हुआ स्वामी वेकानन्द भारत के महान दर्शनिक थे जो उजिनों ने पूरी दुनिया को हिंदुत्व और अध्यत्म का पर्चम लेराया उनका मानना था यूँवा किसी भी देश की वो शक्ति है जो देश को विकसित और दुनिया की ताक्रत बनने में सबसे महत्व पुर्ण भूमिका निबाती है एका ग्रत्त का रहस्या स्वामी मेकननद और जर्मने के संस्कृत भाषा के विद्वान प्रोफेसर पाल डायसन संस्कृत साइत्य पर चर्चा कर रहते किसी कारण वश प्रोफेसर साब को उठ कर बाहर जाना पड़ा स्वामी जी पास पड़ी एक किताब उठा कर उसके पढ़ने पलटने लगे वह कविताओं का संकलन था वे उसे पढ़ने में लीन हो गए थोड़ी देर बाद प्रोफेसर डायसन अपना काम निपटा कर लोट आए लेकिन स्वामी जी किताब पड़ने में इस कदर खोय थे कि डायसन के लोटने का उन्हें पता ही नहीं चला कुछ देर बाद डायसन को लगा कि स्वामी जी जान बुच कर उन्हें नजर अंदास कर रहे पुरी किता पढ़ने के बाद जब स्वामे जी ने अपनी गर्दन उपर उठाई तो डायसन को अपने सामने बेट कर इंतजार करता पाया वे बोले शमा कीजिए मैं पढ़ रहा था इसलिए आप कब आएं इसका पता ही नहीं चला स्वामे वेकानंद द्वारा माफी मांगने के बावजूत डायसन के मन का मलाल खत्म नहीं हुआ उन्हें यहीं लगता रहा कि स्वामी जी ने जान बुचकर उनकी उपेक्षा की स्वामे वेकानंद उनके बाव को जान गए उन्हें दुख हुआ दाइसन को यकिन दिलाने के लिए वे किताब की कुछ कविताये सुनाने लगे लेकिन इसका उलट असर हुआ कविता की पंक्तिया सुनने के बार दाइसन ने कहा लगता है आपने यह किताब पहले भी पड़ी है दाइसन के इस तरह सोचने का कारण यह था दो सो पढ़नों वाली किताब कोई व्यक्ति इतने कम समय में नहीं पढ़ सकता था वे बोले किताब की सारी कविताया आदे घंटे में याद हो जाना मुम्किन नहीं इस पर स्वामे वेका नंदने कहा मिस्टर डाइसन जीवन में सबसे मुहतो पुर्ण है एका गरता एका गरता जितनी अधिक होगी आपका समय उतना ही कम लगेगा या काम का परिणाम उतना जादा होगा कैसी लगी कहानी? पसंद आई? तो लाइक कीजे, शेर कीजे अपना भी प्राइट नीचे दिये गए कमेंज बॉक्स में लिखना ना बुलिए रादेशिक विद्याप रादीकरम नुबई के यूट्यूब चैनल को अब तक सबस्क्राइब नहीं किया होगा तो सबस्क्राइब कीजे और बेल आइकों पे क्लिक करना ना बुलिए चलो, कल फिर मिलते हैं एक नई कहाने के साथ तब तक के लिए घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, धन्यवाद झाल